नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Kautilya Classes में आपका हार्दिक स्वागत है, आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज हम बात करेंगे राजस्थान में आईटीआई कनिष्ठ अनुदेशक की जो वैकेंसी है, उस वैकेंसी के जो नियमावली जारी हुई उन नियमों के बारे में बात करेंगे। आपका कोई भी डाउट या किसी भी प्रकार की शंका नहीं रहे तो मैं एक एक पॉइंट पर आराम से आपको चीज़ें चेक करवा दूंगा। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपको एसेंशियल Education Qualification क्या चाहिए और मतलब एकेडमिक बैकग्राउंड क्या होना चाहिए और कितना एक्सपीरियंस चाहिएगा, कौन सा कोर्स होना अनिवार्य है, इन सभी के बारे में आज हम इस वीडियो के अंतर्गत सारी चर्चा कर लेंगे। तो आराम से तसल्ली से आप इस पूरे वीडियो को देखिएगा, फिर आपका कोई सवाल है तो आप बाद में लास्ट में कमेंट में डाल दीजिएगा, ठीक है। तो आज हम इस नियमावली को शुरू करें। जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत लंबे समय से इंतजार चल रहा था कनिष्ठ अनुदेशक की भर्ती कब आएगी। इसके लिए राजस्थान की सीआईटीएस संघर्ष समिति ने बहुत प्रयास किए, बहुत संघर्ष किया और उसी के बदौलत अब अब जाकर नियमावली जारी हुई। नियमावली हिंदी और इंग्लिश दोनों में जारी हो चुकी है और इसकी वैकेंसी है जो उन्होंने कहा नियमावली जारी होने के विद इन टू वीक वैकेंसी आ जाएगी, तो विद इन टू वीक मतलब दो सप्ताह के भीतर भीतर कभी भी आ सकती है। एक सितंबर 2023 का नोटिस है, तो 15 सितंबर से पहले उन्होंने वैकेंसी का बोला है। क्लियर? तो अब जो इसकी वैकेंसी के जो पद हैं वो लगभग तीन हज़ार एक सौ बासठ हैं, जो सभी ट्रेडों को मिलाकर हैं। और इन सभी ट्रेडों को मिलाकर जो पद आएंगे उन सभी पदों के अंदर कैटेगरी वाइज भी पद रहेंगे और trade वाइज भी पद रहेंगे। लेकिन इसके लिए Education Qualification क्या चाहिए उन सभी के बारे में देखते हैं। काफी टाइम से आपने ये देखा था इसकी नियमावली बन रही है, नियमावली जारी होगी, लेकिन एक बार बीच में नियमावली बनी थी लेकिन उसमें कुछ वापस संशोधन आ गए थे। फाइनली नियमावली जारी हो चुकी है और ये रूल जो है, these rule may be called the Rajasthan technical training subordinate services second amendment इसमें हो चुका है रूल 2023 के, रूल 2023 2023 के। जबकि ये रूल जो है हमारे पास शुरू में Rajasthan technical training subordinate service rule number 1975 से चेंज करके ये रूल बनाए गए हैं, क्योंकि समय के साथ साथ में चीज़ें चेंज करनी पड़ती है। पहले आईटीआई जिसने कर रखी है वो जूनियर इंस्ट्रक्टर का फॉर्म भर देता था, लेकिन अब जो नियमावली है उसमें स्ट्रिक्ट आदेश रहता है कि सीआईटीएस आपका होना अनिवार्य है। ये 2015 से लगभग चीज़ें विधिवत रूप से लागू करने लगे हैं। कई जगह लागू हुई, कई जगह नहीं हुई, लेकिन अब तो लगभग सभी किसी भी स्टेट में हो सीआईटीएस के लिए उन्होंने अनिवार्य शर्त रखी है, ठीक है।
तो इसी संबंध में नियमावली जारी की गई, इस संबंध में और जारी किया गया है कितने परसेंट सीटें आईटीआई के होल्डर के पास रहेगी, कितने परसेंट सीटें बीटेक या डिप्लोमा होल्डर के पास रहेगी, ये सब कुछ भी इस रूल के अंतर्गत बताया गया है। क्लियर? अब इस रूल में इन्होंने कहा कि बहुत तरह के पद हैं, जिसमें मैं आपको दो तीन प्रकार के पदों के बारे में बताऊंगा। एक तो मैं ग्रुप इंस्ट्रक्टर के पद बताऊंगा क्योंकि ये काफी बड़ा पद रहता है वैकेंसी के लिए, और दूसरा सबसे ज्यादा जो पद आते हैं वो तो आपके जूनियर इंस्ट्रक्टर आते हैं, तो फिर हम जूनियर इंस्ट्रक्टर के बारे में चर्चा करेंगे। ग्रुप इंस्ट्रक्टर के दो या सर्वेयर होता है या असिस्टेंट अप्रेंटिसशिप एडवाइजर जो होता है, ग्रेड सेकंड एल ट्वेल्व ट्वेल्व की वैकेंसी है, उस पे ग्रेड का लेवल है। इसमें रिक्रूटमेंट का जो मेथड होता है वो 33% तो रिक्रूट होगा डायरेक्ट, यानी कि बाहर से कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करेंगे, परीक्षा देंगे, नौकरी लगेंगे। एंड 67% बाय प्रमोशन, सड़सठ परसेंट प्रमोशन, प्रमोशन होगा। प्रमोशन किसका होगा? जो already senior instructor ITI college में लगे हुए हैं। सीनियर इंस्ट्रक्टर, जूनियर इंस्ट्रक्टर बाद क्या बनेगा? Senior instructor. Already senior instructor लगे हुए हैं, वो प्रमोशन होके ग्रुप इंस्ट्रक्टर बनेंगे। और इनमें भी ये कहा है कि जो सीनियर इंस्ट्रक्टर की पोस्ट पर पिछले पांच साल से five year experience on the post mention in column number five, इसमें पांच साल एक्सपीरियंस है वही इसमें अप्लाई कर सकता है। ये प्रमोशन के लिए बताया। हम बात कर रहे हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के बारे में, तो ये पद कितने हैं? तैंतीस परसेंट। अब देखो कि आपको और और एंड का फर्क ध्यान रखना, यहां पर विशेष रूप से ये मामला है। सबसे पहला है एकेडमिक, क्या आपको क्वालिफिकेशन चाहिए। ये कह रहा है कि secondary with physics, chemistry and mathematics as optional subject under old scheme, यानी कि आज से 20, 25, 30 साल पहले नाइन्थ में सब्जेक्ट चूज किए जाते थे, तो टेंथ में और इलेवेंथ में कईयों के पास सब्जेक्ट रहते थे, जैसे टेंथ में फिजिक्स हुई, केमिस्ट्री, ऐसे सब्जेक्ट सेलेक्ट किए जाते, चूज किए जाते थे। तो पुरानी स्कीम में तो आपके दसवीं है जो physics, chemistry, mathematics optional subject में चूज है वो, लेकिन वो लगभग रेयर टू रेयर है, कुछ कैंडिडेट हो सकते हैं जो पुराने वाले, बाकी सब नए कैंडिडेट ही हैं। सेकेंडरी होनी चाहिए अंडर टेन प्लस टू स्कीम। आपने और हमने जिस स्कीम के अंतर्गत दसवीं की है, बारहवीं की है, या हमने जो पढ़ाई की है वो टेन प्लस टू स्कीम थी। टेन प्लस टू स्कीम के अंतर्गत दसवीं तक ऑल सब्जेक्ट होते हैं सभी के लिए, ठीक है, जिसमें एक आपको थर्ड लैंग्वेज के रूप में चूज करना पड़ता है हिंदी इंग्लिश के हिसाब से, और जैसे गंगानगर की तरफ काफी ज्यादा बच्चे पंजाबी लेते हैं और बाकी की जगह के एरिया के बच्चे क्या लेते हैं, संस्कृत। ये टेन प्लस टू की स्कीम है जिसमें हमने दसवीं की है।
और इन्होंने कहा कि टेन प्लस टू की स्कीम है, इसका मतलब ये नहीं कि बारहवीं होनी चाहिए, टेन प्लस टू की स्कीम में होनी क्या चाहिए, दसवीं होना अनिवार्य है। Secondary under ten plus two scheme from a recognise board और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन। तो दसवीं आप पास होने अनिवार्य है टेन प्लस टू की स्कीम है, जिसमें दसवीं तक ऑल सब्जेक्ट है, प्लस टू में आर्ट्स कॉमर्स बायोलॉजी लिए जाते हैं, वो हमें पूछा नहीं जाता, ग्यारहवीं बारहवीं बारे में कोई चर्चा नहीं, दसवीं होनी चाहिए सेकेंडरी। तो ये होनी चाहिए पहला, टेंथ पास होने चाहिए आप। दूसरा, टेक्निकल क्वालिफिकेशन क्या क्या है, इन्होंने कहा technical qualification bachelor in vocational course या डिग्री इन टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग और equivalent qualification from A I C T या UGC recognise university establish by law of India, law in India, यानी कि बीटेक या बीई आप है जो ए आई सी टी से मान्यता प्राप्त से की हो, या फिर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ हो जो कि आप ए आई सी टी या स्टेट बोर्ड के द्वारा रिकॉग्नाइज हो, या तीन साल का डिप्लोमा आपने किया हो जो यूजीसी के द्वारा अवार्डेड हो, या फिर रिलेवेंट एडवांस डिप्लोमा वोकेशनल में आपने डीजीटी से किया हो, या national trade certificate in the trade concern to engineering या टेक्नोलॉजी ब्रांच, इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी की कंसर्न ब्रांच है उन ब्रांच में आपने आईटीआई किया नेशनल trade सर्टिफिकेट, या national apprenticeship certificate in trade concern to engineering technology branch, या फिर आपने अप्रेंटिसशिप की हुई हो और या फिर आपने आईटीआई की हुई हो। तो इसका कहना है मतलब है बीटेक वाला बीटेक की तो वो अलाउ है, डिप्लोमा वाले ने डिप्लोमा कर दी, तीन साल का कोर्स है वो भी अलाउ है, और आईटीआई वाला भी अलाउ है, लेकिन इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ब्रांच होना, इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी ब्रांच मतलब ऐसा नहीं है कि आप टेक्निकल में बढ़ रहे हैं, नॉन टेक्निकल जैसे मान लो आईटीआई के लिए स्टेनो में भी आईटीआई होती है, अब स्टेनो की आईटीआई यहाँ एलिजिबल नहीं रहती है, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। कहने का मतलब ये, जैसे आपने fitter से की हो, electrician से की हो, इलेक्ट्रिक मैकेनिक की हो, वेल्डर की हो, ये इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ब्रांच होती है, इनमें होनी चाहिए। तो ये उन्होंने बताया। दो बातें आपको क्लियर हो गई। तीसरी बात है कि भाई इसमें एक्सपीरियंस आपको चाहिएगा, बिल्कुल चाहिएगा। जिन्होंने बीटेक की है उनको तीन साल का, जिन्होंने डिप्लोमा किया है उनको पांच साल का, और जिन्होंने आईटीआई की है उनको आठ साल का एक्सपीरियंस चाहिए। ग्रुप इंस्ट्रक्टर की पोस्ट है, पोस्ट कौन सी है? ग्रुप इंस्ट्रक्टर की, ठीक है। Experience in trade concern either in industry भी हो सकता है या in government department on a technical post, या तो आप किसी उद्योग के अंदर काम कर रहे थे, या आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में टेक्निकल पोस्ट पर कार्यरत थे, या इन रिकॉग्नाइज्ड टीचिंग या training institute after acquiring qualification of B vocational degree in technology, और ये ये मान लो आईटीआई है, यानी कि आईटीआई के बाद में या तो आपने टीचिंग की जॉब की या ट्रेनिंग की है, या तो प्राइवेट में की है या उद्योग में की है, या फिर आपने गवर्नमेंट में किसी टेक्निकल पोस्ट पर आप कार्यरत थे एक साल आईटीआई करने के बाद, और या फिर प्राइवेट है टीचिंग जो इंस्टीट्यूट है तो वहां पर भी आप टीचिंग या training institute after acquiring qualification, clear, तो वो आपके एलिजिबल है। तो ये तो उन्होंने कहा कि उसके लिए आपके ग्रुप इंस्ट्रक्टर के बारे में बताया था, पूरा पूरा किसके बारे में बताया था भाई, ग्रुप इंस्ट्रक्टर के बारे में। और उन्होंने कहा person holding higher technical qualification in relevant trade या branch shall also eligible. Higher tech qualification मतलब है जिसने एम टेक कर रखी हो बी टेक की जगह, तो वो भी वहां पर बी टेक वाली जगह अलाउ है। उसके बाद में सीनियर इंस्ट्रक्टर है, उन्होंने कहा जो जूनियर इंस्ट्रक्टर है उनका प्रमोशन होगा, सीनियर इंस्ट्रक्टर बनेंगे। इसमें उन्होंने कहा कोई रोल नहीं है, रोल आया अपने जूनियर इंस्ट्रक्टर के। Junior instructor engineering trade and maintenance mechanic mechanic L ten के बारे में, इसके बारे में आपको एक एक चीजें आराम से बताऊं, और इसी के लिए आप जो जानना चाहते हैं, पहली percent hundred percent by direct recruitment है, सौ प्रतिशत डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, किसी भी प्रकार का प्रमोशन से ये पद नहीं भरे जाएंगे। जो सौ प्रतिशत रिक्रूटमेंट है, इसमें उन्होंने कहा कि भाई किसी भी प्रकार से कंपटीशन मिसमैच नहीं होना चाहिए, इसलिए 50 percent reserve for NTC NSC holder, यानी या नेशनल trade सर्टिफिकेट, यानी आईटीआई या अप्रेंटिस वालों को 50 परसेंट सीटें दे दी, और 50 परसेंट सीटें दे दी डिग्री, डिप्लोमा और एडवांस डिप्लोमा होल्डर है उनको 50 परसेंट। कहा यह जा रहा है कि ये जो आईटीआई के हैं ये तो कराएंगे उस बाद में आईटीआई कॉलेज के अंदर प्रैक्टिकल कराएंगे लेबोरेटरी के अंदर, और ये जो बीटेक और डिप्लोमा वाले हैं ये थ्योरी की टीचिंग करवाएंगे। इसलिए उन्होंने कहा पचास परसेंट तो टीचिंग मतलब टीचिंग के हिसाब से है, पचास परसेंट है प्रैक्टिकल के हिसाब से रखा है। तो इसलिए उन्होंने पचास परसेंट सीटें केवल प्योर आईटीआई को दे दी और पचास परसेंट बीटेक और डिप्लोमा को दे दी। क्लियर। अब उनको कहा भाई Education Qualification इसमें क्या चाहिए। सबसे पहले तो मैंने कहा था दसवीं चाहिए, ऊपर वाले में पूरा सार यही है। आपको क्या पास करना चाहिए, दसवीं पास होना अनिवार्य है। टेन प्लस टू स्कीम के अंतर्गत पास क्या चाहिए, दसवीं। हम टेन प्लस टू की स्कीम के अंतर्गत है सेकेंडरी एजुकेशन पास, मतलब दसवीं पास, दसवीं पास चाहिए। दूसरा टेक्निकल क्वालिफिकेशन क्या है, ध्यान से देखो। टेक्निकल क्वालिफिकेशन ये कह रहा है बीटेक चाहिएगी या बी वोकेशनल, इनमें से आपको एआईसीटी यूजीसी के द्वारा रिकॉग्नाइज होना चाहिए, एंड उसके साथ में national crafts instructor certificate NCIC, जिसे आप कहते हैं सीआईटीएस, पहले जानते थे सीटीआई नाम से सीआईटीएस, तो वो होनी अनिवार्य है। तो का for those trade where course under CITS are available, तो उनमें सीआईटीएस होनी आपकी क्या है, अनिवार्य है।
बीटेक प्लस सीआईटीएस या डिप्लोमा, तीन साल का diploma plus CITS and NCIC आ गया सीआईटीएस, या तीन साल का डिप्लोमा है जो आपके वोकेशनल कोर्स है advance appropriate branch of engineering, और प्लस आपको क्या चाहिएगा भाई, प्लस आपको चाहिएगा सीआईटीएस, और या रिलेवेंट एडवांस डिप्लोमा प्लस आपके सीआईटीएस या national trade certificate IT in the relevant trade, यानी इंजीनियर electrician से हैं कि इलेक्ट्रो मैकेनिक है या fitter है, कोई भी रिलेवेंट trade है, and relevant national crafts instructor certificate, और उसी से रिलेवेंट आपको सीआईटीएस भी की हुई होनी चाहिए। ठीक है, ये नहीं है तो आप अप्रेंटिस किए हो उसके बाद आपने सीआईटीएस किया हो। कहने का मतलब है कि 50% सीटें आईटीआई के लिए, 50% सीटें बीटेक व डिप्लोमा के लिए। बीटेक व डिप्लोमा को बीटेक प्लस सीआईटीएस अनिवार्य है, डिप्लोमा प्लस सीआईटीएस डिप्लोमा वालों को अनिवार्य है। जिन्होंने आईटीआई किया उनको आईटीआई प्लस सीआईटीएस अनिवार्य है। कहने का मतलब सीआईटीएस तो अनिवार्य है, चाहे बीटेक हो चाहे डिप्लोमा हो चाहे आईटीआई हो। अब आईटीआई की लड़ाई बीटेक डिप्लोमा से बिल्कुल नहीं है, बीटेक डिप्लोमा की आईटीआई वालों से कोई लड़ाई नहीं है, क्योंकि दोनों के पद क्या कर दिए गए, अलग अलग, फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट बांट दिए गए। तो ये तो हो गए, वो दो बातें हो गई वहां ऊपर पूरी। दो बातें कौन सी कौन सी हुई? पहली बात तो ये हुई थी कि आपको दसवीं होनी चाहिए, दूसरी बात होनी चाहिए हुई कि आईटीआई प्लस सीआईटीएस होनी चाहिए। अब कर रहा हूं तीसरी बात जो एक्सपीरियंस की। एक्सपीरियंस इन्होंने कहा है कि आपके आईटीआई बीटेक या डिप्लोमा करने के बाद, यदि आपने बीटेक किया तो उसके बाद एक साल एक्सपीरियंस चाहिएगा, डिप्लोमा किया है तो दो साल का एक्सपीरियंस चाहिएगा, और यदि आपने आईटीआई किया तो तीन साल का, बीटेक में एक साल का, डिप्लोमा में दो साल का, आईटीआई वालों को तीन साल एक्सपीरियंस चाहिए। तो तीन चीजें होनी चाहिए पूरी। पहला दसवीं होनी चाहिए, दूसरी आईटीआई प्लस सीआईटीएस या बीटेक प्लस सीआईटीएस या डिप्लोमा प्लस सीआईटीएस होना चाहिए, तीसरी आईटीआई वाले को तीन साल एक्सपीरियंस, बीटेक वाले को एक साल का, डिप्लोमा वाले को दो साल का एक्सपीरियंस चाहिएगा, ये अनिवार्य है। ठीक है, उनका ये चीजें तो आपके हैं अनिवार्य है। अब उन्होंने कहा कि इस अनिवार्य चीज के साथ में कहा भाई और विशेष रिमार्क पॉइंट और दिए चार, उनको भी देख लो। इन्होंने कहा कि जिनकी trade mechanic motor vehicle, mechanic diesel, mechanic tractor, mechanic agriculture machinery, mechanic driver cum mechanic should possess a licence in heavy vehicle driving from transport department से हैवी लाइसेंस होना जरूरी है। दूसरा पॉइंट, Appropriate branch of engineering and technology means the branch mentioned in the latest syllabus of the concerned trade published by DGT force at the time of the publication of advertisement. उन्होंने कहा जिस समय हम विज्ञप्ति दें उस समय हम जो Syllabus दें और उस Syllabus के अंदर आपकी ब्रांच मेंशन होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने डिप्लोमा किया, बीटेक किया सिविल से और यहाँ पर मान लो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक चाहिए तो वहां अलाउ नहीं होंगे। तो इन्होंने कहा अप्रोप्रिएट ब्रांच आपको चाहिएगी और जिस ब्रांच को मेंशन किया जाएगा, क्योंकि एक मेंशन तो हम डीजीटी के अनुसार करेंगे, डीजीटी तो आईटीआई कराती है, तो उनके अनुसार मेंशन करेंगे, उनके अप्रोप्रिएट आपकी ब्रांच में बीटेक होनी चाहिए, डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। ये कहा किनको, डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए थे। आईटीआई वालों तो आईटीआई है जो नाम लिखा जाएगा trade का। Person holding higher technical qualification in relevant trade या branch shall also be eligible. किसी ने हायर Education Qualification की है, चाहे trade में हो चाहे ब्रांच में हो, वो एलिजिबल है। यानी कि जो बीटेक वाली सीट पर एमटेक वाला भी कंपटीशन लड़ सकता है। लेकिन इसका ये कहीं मतलब नहीं निकलेगा कि आईटीआई वाली पे बीटेक लड़ देगा, क्योंकि बीटेक और डिप्लोमा को सीटें अलग दे दी। जैसे बीटेक एंड डिप्लोमा में भरेंगे तो पचास परसेंट सीटें उनके लिए अलग हो गई और पचास परसेंट सीटें हैं जो आईटीआई के लिए है। उन्होंने आईटीआई आईटीआई के अंतर्गत का बीटेक डिप्लोमा का अलग है, एमटेक वाले बीटेक डिप्लोमा में है, ये ध्यान रखें। चार नंबर पॉइंट है कि एनसीआईसी यानी कि जो आपका सीआईटीएस किया, issued under the scheme RPL under CITS is equivalent to regular one year CITS। ये एक गवर्नमेंट की कोई स्कीम है आरपीएल। उन्होंने कहा भाई सीआईटीएस आपने एक साल की की है, बहुत बड़ी बात है। यदि जिसने सीआईटीएस नहीं किए और उसने आरपीएल से कोर्स किया है, आरपीएल में क्या होता है कि कोई बंदा है जो गवर्नमेंट में आईटीआई करने के बाद में लगातार दो साल, साल, तीन चार साल से सर्विस दे रहा है, तो फिर उस कॉलेज को लगता है कि इसको सीआईटीएस करवा देनी चाहिए, तो कॉलेज का डायरेक्टर ये लिखता है कि इसको आप सीआईटीएस में एनरोल कर लीजिए डायरेक्ट ही और इसको सीआईटीएस करा दीजिए, हमारे इंस्टीट्यूट की रिक्वायरमेंट है कि हमें सीआईटीएस किया हुआ बंदा चाहिए और ये यहाँ पर काफ़ी समय से काम कर रहा है, तो आप इसको करवा दीजिए। तो वो बंदा वहाँ जाता है, अपनी सारी स्लिपें वगैरह बताता है, उसको आरपीएल में, आरपीएल के थ्रू एडमिशन दे देते हैं। वो एक एडमिशन, तो उनका वो प्रैक्टिकल वगैरह करने आते हैं, शायद तक रेगुलर क्लास अटेंड नहीं करते हैं। तो एक तो वो है, वो भी अलाउ है, और जो सीआईटीएस किए हुए हैं वो भी अलाउ है। सीआईटीएस किए हुए ही हैं ज़्यादातर, आरपीएल के वाले तो कंडीशन कम है, ठीक है ना। तो या तो सीआईटीएस या आरपीएल वालों को कहा कि भाई आरपीएल वालों का तुम चिंता मत करो, हम सीआईटीएस की इक्विवेलेंट आपको मान रहे हैं, ये मामला। तो सीआईटीएस वालों को कोई दिक्कत नहीं, सीआईटीएस वाले तो अलाउ है ही, ठीक है। ये तो था उसका पूरा मामला बता दिया। एक junior instructor workshop calculation and science technical assistant and related instructor और एलाइड trade है, उसमें भी उन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, सेम ही मामला है।
वही दसवीं चाहिए, वही B tech plus C I T S, I T I plus C I T S वगैरह चाहिएगी, ठीक है। और या फिर अप्रेंटिस प्लस CITS चाहिएगी, और वही उन्होंने कहा एक्सपीरियंस चाहिएगा, सेम का सेम है। इनके लिए उन्होंने दो पॉइंट अलग से बताए हैं, कहाँ गए पॉइंट, पॉइंट छुप गए। Person holding higher technical qualification allow है और CITS को, जो मैंने ऊपर दोनों को पॉइंटों को मेंशन कर दिया, बता दिया गया था। ये था आपकी वैकेंसी के बारे में जो आप मोटे मोटे रूप से जानना चाहते थे कि भाई इस वैकेंसी के नियमावली के अंतर्गत क्या है। तो नियमावली साफ सुथरी नियमावली है और कुल मिला के बात है कि आपके पास जो कोर्सेज है आईटीआई वाले ज़्यादातर जुड़े हैं तो आईटीआई आपके पास होनी चाहिए। आईटीआई के बाद में आपके पास CITS होना चाहिए, CITS के बाद तीन साल का मतलब आईटीआई CITS और तीन साल से एक्सपीरियंस। तीन साल का एक्सपीरियंस का मामला यह है, आईटीआई करने के बाद तीन साल एक्सपीरियंस होना चाहिए, या CITS करने के बाद हो सकता है या आईटीआई करने के बाद। आईटीआई से पहले का कोई एक्सपीरियंस नहीं माना जाता, ध्यान रखना। आईटीआई करने के बाद तीन साल एक्सपीरियंस चाहिए। एक्सपीरियंस आप इंडस्ट्री से ले सकते हैं, एक्सपीरियंस आपके गवर्नमेंट में आपने आईटीआई कॉलेज पढ़ा है, प्राइवेट आईटीआई कॉलेज पढ़ा है तो काम है, आपने किसी इंस्टीट्यूट के अंदर सर्विस दी तो काम है, आपने किसी रिकॉग्नाइज को ट्रेनिंग सेंटर होते हैं जैसे मोबाइल रिपेयर करना सिखाते हैं तो ये ट्रेनिंग सेंटर ही हुआ ना, तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वालों में कई जने वहाँ लगे होते हैं जो मोबाइल को रिपेयर करना सिखाते हैं, एसी सर्विस या इसका ट्रेनिंग देते हैं कि एसी कैसे तैयार करते हैं, फ्रिज कैसे तैयार करते हैं, ट्रेनिंग सेंटर होते हैं, तो उनका एक्सपीरियंस लेटर तो वो भी यहाँ पर मान्य है, ये उन्होंने मेंशन किया है। नियमावली आज आ चुकी है और मोस्ट प्रोबेबली है कि आपके Syllabus में दो ही भाग रहेंगे, एक भाग रहेगा आपका टेक्निकल सब्जेक्ट और दूसरा भाग रहेगा राजस्थान जीके। आपके टेक्निकल अच्छा है तो राजस्थान जीके पे फोकस करो, और दोनों ही कमजोर है तो पहले टेक्निकल पे फोकस करो। टेक्निकल सीखना थोड़ा टाइम लगेगा, टाइम तो राजस्थान जीके में भी लगेगा लेकिन टेक्निकल थोड़ा ज़्यादा लगेगा। पेपर का लेवल अच्छा था, बढ़िया तरीके से पढ़ो, शानदार तरीके से पढ़ो, मेहनत करना प्रारंभ कर दो। दस पंद्रह दिन के बाद वैकेंसी आ जाएगी, तो आप पहले से जो पढ़ोगे तो दस पंद्रह दिन बाकी दुनिया से आगे ही निकलोगे, पीछे तो रहोगे नहीं। इसलिए पढ़ो, घर पे बैठ के पढ़ रहे हो तो पढ़ रहे हो। आप में से बहुत जने आईटीआई कॉलेज के अंदर ऑलरेडी इंस्ट्रक्टर लगे हुए हैं, प्राइवेट कॉलेजों में पढ़ा रहे हैं, वो अपनी मेहनत को और ज़्यादा कर दो। अभी तक तो क्या तुम आलस से हैं, टाइम निकाल लेते हो कई बार, क्या ठीक है आज बच्चों को पढ़ा के आए हैं, थक गए हैं, अभी तो क्या एडमिशन का सेशन चल रहा है ऐसा, तो वैसे वैसे से कोई लेना देना है नहीं। आप मेहनत कीजिएगा और पढ़िएगा, अपने आप को टाइम दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जितना अपने आप को टाइम दे सकते हो, अब आपको खुद को टाइम देना है, क्योंकि यदि आप अपने खुद को टाइम दोगे तो ज़िंदगी में आप जो बनना चाहते हैं, जो हासिल करना चाहते हैं, वो आप आपके पास मौका नज़दीक आ रहा है, तो आप उसमें अपना हासिल कर लीजिएगा और जो चाहते हैं वो प्राप्त कर लीजिएगा। प्राप्त करने के लिए कठिन मेहनत, कठिन संघर्ष लगेगा, तो आप उस मैदान में उतर जाइएगा और मेहनत कीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट सेशन के साथ। धन्यवाद, थैंक यू.